हलो फ्रेंड्स तो आज की वीडियो हमारी बहुत ही जादा स्पेसल होने वाले है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम अपने यूनिट फर्स्ट का चैप्टर वन जिसका नाम है कंट्रॉल ड्रग डिलेवरी सिस्टम को कम्प्लीट कवर करने वाले हैं जी यहां दोस्तों तो आज की इसी वीडियो में आपको जो भी कंट्रॉल डिलेवरी जितने भी टॉपिक है वो सारे के सारे आपके कवर हो जाएंगे तो अब इसलिए वीडियो तो लेंदी होने वाली है तो इसके लिए दो मुनिट आप पहले रूल समझे लो कि आपको आख जो हमारा इसमें चैप्टर रहेगा वो हमारा सबसे जादा इंपोटेंट पाट है पूरी वीडियो का क्योंकि एक्जाम में यही वाला जो हमारा कोश्चन है वो 10 मार्क में पूछा दाता है इसका नाम है अप्रोचेस टू डिजाइन कंट्रॉल रिलीज फॉर्मिलेशन व बना रहे हैं इसके लिए जो हमको ड्रक्स चाहिए उन ड्रक्स की एक्शुल में क्या फुजीकल और केमिकल प्रपरटीज और बायलोजिकल प्रपरटीज होनी चाहिए तो इसमें से मोश्टली अगर कभी-कभी रियरली आएगा तो पूरा दसमें आता है वरना मोश्टली बाकि आज की इसी वीडियो में यह कंप्लीट होगा और साथ में जो इसका नेश्ट बाला मारे चैप्टर पॉलीमर है वह भी आपको तुरंट इसके जश्ट बादी वीडियो मिल जाएगी तो देखाए आपकी यूनिट फैस्ट आज ही आज में जो पूरी कंप्लीट हो ज ज़रूरी है और अगर एपार समझ लोगे ना तो यह से सिंपल कोई सब्जक्ट नहीं है बस आपको कैस समझने की देर हैं समझ जाओगे आपको नोट्स मिल जाएंगा और बड़े आराम से एक्जाम बगरा में पूरा बनाकर लिखके आ सकते हो तो इसलिए यह बहुत चलिए तो सबसे पहला हमारा पार्ट इसमें आता है इंटोडक्शन वाला जिसके अंदर हमारा जो पहला टॉपिक भी आ था वो है क्या इंटोड़क्शन टू सीडी यह यानकि यह कंट्रॉल ड्रग डिलेवरी सिस्टम एक्च्वल में होता क्या है तो इससे रेलिटेट हम हम समझते हैं तो एक्च्वल में जो कंट्रॉल ड्रग डिलीवरी सिस्टम है वह हमारा पार्ट है अब यह होता क्या है तो इसको आप लोगे आपके पेट में जाएगी गुलेगी मिलेगी और आपको एक्सेंस हो करेगी तो यह अब तक जो आप कंवेंशनल आपका डोजिस सिस्टम है कि इस तरह से हमारे बॉडी में क्या होती ड्रग को डिलीवर किया जाता है औरल रूट से यह आप अगर लिखाओगे टैबलेट पानी के साथ यह आपके औरल रूट से दिया जाते हैं जानकि इंजक्शन वगरा आपके यहां पर नसो बगरा में लगा जाता है सिश्टम क्या हुआ कि जो अमारे लोग पीपल ने उनको ना को ठोड़ी बहुत क्या होने लगी प्रॉब्लम होने लगी तो उनी सब प्रॉबलम को करने के लिए हम ने यहां पर क्या बनाया था नडवर डिलिवर सिक्टम और उसी के अंदर का हमारा फाट सिटिग डिए अ हम एक पूरा का पूरा एक्जामपल समझते हैं तो लेट करो कि यहां पर कोई भी हमारे पेसेंट है जो इस तरह जो मैंने आपको बदाए यह पूरा सिस्टम आप समझ गए मालो कोई हमारे पेसेंट है और उसको क्या हुआ कि वाई उसको तीन टाइम दवा खाने के लिए माल कई केस में वह धोके से भूल जाता है कि सुबहार काम में बेस्टी हो गया या मालो हमेशा घर नहीं होगा सबै कहीं भार हो गया तो इन केसमें क्या होता है उसको पेसेंट कंप्लाइंसें बोलते हैं और यह सबसे ज्यादा ड्रॉबैक है हमारे इस कंवेंसिनल डर्ग डिल तो इन केस में क्या हुगा लेट मैं आपको बताता हूं यह कहानी याद रखें जो मैंने आपको बताई है कि मालो एक भाई कोई मतलब मिश्टर पेसेंट है पी जो काफी जाधा एजेट हो गए हैं और बीमार है काफी जाधा तो उनको डॉक्टर के पास आना पड़ता है इस बात को द Gud Judee से क्या डॉलमंगे कि यानकी नोषट इनmeno अब से काम लिए और इन्होंने क्या किया किया कि इस जो हमारे इन की रिलीज को समझते हो जैसे किसी को एक तरह से मन के लपने बस में करना भूसमें करन लड़की वाला सींवह समझ ना कि थे मेरी इसको मैं अपने बस में कर लूँ या वो कभी नहीं होने वाला यहां दबा के बारे में इसे दबा कोई कंट्रोल कर लो आप लोग फार्मसिष्ट हो तो अब इसको क्लैरिफाई करते कि आखर उनने यह किया तो लेट करो उन्होंने क्या किया कि पहले इन्होंने टैबलेट की फलके बड़ा प्रका बना दी और उसको क्या बोड़ी के अंदर इंज्यक कर दिया चाहे वह पेरेंटर से कैसे भी किया उस ड्रक को बाड़ी के अदर रस डाल दिया पूरी पूरी नभबे डेट्स को आप आप गोगे नभए टेलीं मिला के तो बहुत जादा हो जाए अग तोटल उन्होंने 90 टैबलेट जितना जो एक आप वर वाड़ी में डाल दिया अब यहां कोशन आता कि ऐसे डाल दिया तो एक सार बार्टी में रिलीज हो जाएगा टॉक्सिक्वीट हो जाएगा बहुत जाएगा तो इसी के लिए उन्होंने जो system मारा बनाया control drug delivery system अब इस system का मतलब क्या था कि ये इसकी drug की release को control करेगा यान कि इसने इस तरह से release किया कि जो हमारी एक tablet होगी 90 वैसे वो हमारी मालों morning में release हो गई तो जो next tablet होगी वो हमारी afternoon में ही release होगी और उसके बाद जो हमारी तीसरी tablet होगी वो हमारी evening में release होगी फोर्थ होगी वो हमारी again morning में release होगी तो इस तरह का उन्होंने पूरा का पूरा एक CDS में system मनाया जिसके according क्या होगा कि जो हमारी tablet थी वो सुबह साम दोपर सुबह साम दोपर routine ली क्या हो रही थी अब यहां पर पेसेंट जो इन्होंने बात बोली ना इनने बार बार कहीं आना जाना पड़ा ना इनने बार बार दबा खानी पड़ रही थी पस एक बार नो ने डाली और महीने बार के लिए क्या होगे वो फिक्स होगी कि दबा अपने आप जो है रिलीज होगी तो अब कोश्यन आता है कि यह हुआ कैसे मैं आपको इंट्रो इसलिए अच्छे से बता रहा हूं क्यों कि एक वार अगर आप इंट्रो समझ गयाना कि क्या चीज होती है तो आप आगे कहानी आटोमेटिक आप इसलिए होगी तो इससलोली वार ज्रण बॉडी में रिलीज होता रहेग और ना हमको टॉक्सिटी नहीं हमको बार बार दबा लेने पड़ेगी नहीं पेसलड रिदा मोई नहीं प्रॉब्लम हुई नहीं को और पर दबाद को खाना बूलेगा कोई लिए कोई बीज सो वाइविटी हमारी काफी अच्छी होगी क्योंकि स्लॉली स्लॉली यहारी बॉडी के अंदर पहले पहुंच चुका है तो इस तरह से जो भी हमारे प्रॉब्लम थी कन्वेंशनल में उन सब प्रॉब्लम को ओबरकम किया हमारे इस NDDS और CDDS ने तो यहीं हमारा एक्चुल में होता है control drug delivery system I hope आपको समझ आ गया होगा कि जो भी चीजा हमारी होती थी पेसेंट की उन सब को क्या गया इनोंने पहले तो overcome किया दूसरी हमारी बाड़ी में इनोंने क्या किया क्या कैसे बाकी space को मैं side रखता हूं इसी के according करेंगे अब हम समझते अपनी definitions को कुछ यहां पर इंपटेंट वाली है तो पहले हम NDDS को समझते हैं तो अब यह वीडियो में सिंपल बता रहा हूं आप यह वीडियो कंप्लीट देखोगे तो आपको ऐसा लगए आप एक्जाम के लिए तो अब NDDS को समझें तो इट रफर्ट तुदा अप्रोच एस फॉर्मिलिशन टेक्नलोजी एंड सिश्टम फॉर्ट ट्रांसपोर्टिंग अड्रव और इस तरह कर रहे हैं कि वह हमारा सेफ भी हो और हमारी बॉड़ी में जो भी थेरापेटिक एफेक्ट है वह हमारी बड को सिंपल वे मैंने यहां लिखाए कि अब में चेप्टर का यहां पर आता है सीडीडिएस की डेफिनिशन तो इसको हम बोलते कंट्रॉल ड्रग डिलिवरी सिश्टम अब इसका में काम कहा थे कि इट मेंटें दा स्यूटेवल एंड डिजायर ड्रग डिलीज ओवर एं एक् कि कोई बी जो हमारा ड्रग है और अगर यह जाते थे कि कोई बी जो ड्रग हमारा वहर मतलब एट आवर के बाद तीन वार हमारी बड़ी में रिलीज हो और महिने ब्रिलीज हो तो इसी तरह का हमारा इस सिस्टम इस cds ने बना के दिया और एक्सटेंडिन टाइम पिरिड ए यह पॉलिमर की मैट्रिक्स की बजा से हमारे यह क्या हुगा पूरा पॉशिबल हुपाया इसके बारे में भी नेस्ट हमारे चैप्टर पॉलिमर उसको भी हम डीटेस में पढ़ेंगे तो अब अगर हम यहां से डीटेस को एक तो यह डेफिनिशन हो सकते हो यह इसको और हमेंटे बाद यह तो हमारे यहां पर क्या है कि कंटिउनिशली हमारा क्या होगा ड्रइस होगा mothers continuously हमारे body में release होगा fix time के लिए यान कि हमने एक महीने के लिए एक महीने के लिए हमारी body में release होगा तो इस तरह से हमारे cdds है जो बोला वही यह definition में simple है आप याद कर सकते हो तो अब अगर हम main aim की बात करें यान कि जो हमारा cdds है उसका main aim के लिंग लिए तो सबसे पहले नमबर पे it reduce the dozing frequency यान कि इन्होंने क्या कि हमारी body में बार बार लेनी पटा रही उसको तो इन्होंने खतम ही कर दिया इन्होंने सब एक बार हमको बस लेनी है और कम अमांट में लेगे क्योंकि अब आपको बताए कि ये ड्रग है तो इसमें बहुत सारी चीज़ लगानी पड़ते हैं यहां हमने पूरा ड्रग दिया और सबको एक साथ बनाया तो हमारे और सबसे लाश्ट क्या है ड्रग यूनिफॉर्म ली तो वही मैंने बनाया कि कंट्यूनिसली हमारे ड्रग को रिलीज करें यूनिफॉर्म ली जानकि एट आवर में जितना एक ट्यावलेट होगी जितनी हमझी उतनी रिलीज होगी तो यहां पर कुछ भी वो नहीं साथा आटोमेटिक हो रहा तो प्रॉब्लम तो है नहीं कि वही कम ज्यादा का लेकिन हमारे कैस में हो जाता है कई वारा हम जैसे आप अगर मैं छोड़ा एक्जाम वहां मालो आपने सुबह आठ बजे या दस बजे सुबह साब फ्री होके नो दस बजे खा पाते हो फिर दो बजे तो यहां पर हमारा पूरा अगर देखा दाए तो यह इंट्रोडक्षन का पार पूरा अच्छे से खासम हो चुका है इसे में उन्हीं को हम यहां पे डिफाइन करेंगे तो पहले इस तरह से आप यहां पर लो मैंने साथ लिखके हैं वैसे तो बहुत जाता थे इनिका हम या यहां पर जो आर दिया है तो कि यहां पर जो इनोंने बॉड़ी ने इसको इन चांट्रोल के रखाये जैसे यहां कि यहांने बढ़ रहा था कि यहां मिनट होगे पंदे मिनट होगे उसी तरह हमारा बॉडी में जो ड्रग था मालों यह ड्रग कंसर्टेस्ट है वह हमारे रिलीज होता जा रहा था तो जीरो और को इन्हों जैसे टाइम बढ़ेगा प्लाजमा कंसर्टेस्ट हमारे रिलीज होगा उसी और पर यहां पर नहीं हमने पूरा कोई मालों पैच बना जी है कोई ड्रग बनाया इसके नदर मारी दो तीन डोज है अब क्या होगा जैसे हम इसको अपनी बॉडी में देंगे एक डोज मालों यह तीन डो toujours हमारी तीन डीज होगे तो एक डॉद्ष हमारी बाडियमे तुरंत क्या होगी रिलीज होताएगी अब मालों की इसका टायंम टाइग त rebuilt 2-3 डोज है तो हर एक डोध हमारी उसका जो भी फिक्स टाइम होगा उस टाइम के बाद वो हमारी बॉड़ी में रिलीज होती रहेगी और अपना एक्शन सो करती रहेगी थर्ड हमारे यहाँ पर यहाँ पर आता है एक्स्टेंडेड रिलीज फॉमुलेशन तो एक्स्टेंडेड का मदब आप दानते हो कि किसी चीज को हम क्या कर रहें थोड़ा सा खीच रहें लंबा कर रहें है कि मालो यह ड्रग औरढ़ी में दे रही है तो इस तरह को हम बोलते हैं those drugs which last longer in our body यानकि हमारी बॉड़ी में वो थोड़े से लंबे टाइम के लिए stable रहते हैं लंबे टाइम के लिए अपना action so करते हैं और वो कैसे करेंगे अगर हम उसका elimination rate घटा दें यानकि हमारी बॉड़ी से drug release होता है exit out होता है बाहर हमारी बॉड़ी से निकलता है उस rate को अगर हम कम कर देंगे तो वो drug हमारी बॉड़ी में ज्यादा time के लिए रोका रहेगा और हमारी बॉड़ी में अपना action so करेगा तो यही हमारे होते है extended release formulation और इसमें basically क्या कर सकते हैं जो फ्रीकॉइंसी को कम करेंगे जो मैंने बताया सुबहसा हम खानी पड़ रही अब आप सिर्फ एक बार खाओगे तो यह हमारा extended release formulation फोर्थ हमारी डेफिनिशन आती है delayed release formulation तो delayed का मतलब होता है लेट यानकि हम जैसे हर बार college बगरा में हम तो mostly late बगरा ही पहुंसे तो college में मालो आपका time साड़े 9 या 10 है तो आप साड़े तस साड़े गरा पर पहुंच रहे हो तो एक तरह से इनका मतलब होता है डेले हो जाने यानकि लेट हो जाना अब यह formulation में क्या मतलब है तो इसका मतलब है कि मालो आपने कोई भी tablet बगरा पौनलो यह दी तो यह body में जाके क्या करेगी तो अपना action so जब जाएगी वहां जाके release करेगी और जो intestine में जो भी एक्षण locally so करेगी तो पेट में ऐसी उन दवा पर हम यह वाली बड़ी में यह formulation लेंगे वह mostly हमारी physiological site of action पर ही जाएगी या उसके पास जाएगी जैसे मालो आपके हाथ में जोड़े कहीं भी लीवर वगरा है जा मालो हर्ड के लिए में दबाए तो उसी का आस पास जाके वह क्या करेगी रिलीस होगी अब साइट पर वह साइट पर ंर्ड़ी और वह साइट पर आपना आक्साथ जा पर आपके अन्दर Strategy अर्गी उसेपटरर आपサorg करेगा मारा सिस्टम तो पहली जो हमारी दो तो अपने इनिसियल टाइम पर जानकि जो उसका मतलब सिश्टम है हमने जैसे बॉडी में दिया इंजक्ट वह अपनी रिलीज हो जाएगी लेकिन उसके बाद क्या होगी वह सफिसियंट मतलब बाकी का जो ट्रग है वह पिरियोड एकली या जितना भी के लिए कोश्चन वन जाता है तो आपको छोटे छोड़े दिफ्रेंस पता करना है क्या कैसे है और आ सकती तो आप कर सकते हैं तो यहां पर अगर देखा जाए तो हमने अपना इंट्रॉडक्शन और टेमिलोगी या डेफिनिशन वाला पार्ट देख लिया है जो कभी बार पांच नंबर पगिना में आ सकता है अब हमारे यहां टॉपिक आता रेशनल यान की रेशनल का सिंपल था कर मतलब देखा जाए तो जो सीडीडियास है इसके अंदर आप जो ड्रग बना रहे हो तो आप उक्ट्वल में वह ड्रग बना क्यों रहे हो उससे हो क्या रहा है उ अब्रलब मतले एक्ट्रम क्या है तो अमें ठालर करके यह चीजजा कर सकते हैं और बस इसी तरह ते हम बनाते हैं बाकि हम उसके श्ट्रक्टर प्रॉपरटी बहरा में चेंज कर दिते तो यहाँ पर दो तरह ही हमारे रिशनल है पहला होगा और सेकेंड हमानी होगा हम यहां पर रिडूस कर देंग डोजिंक फ्रिक्वेंसी को यान कि यहां पर यह पर रिखेंशन बना रहें तो बार-बार किसी को ड्रग लेने की ज़रुवत निंप पड़ेगे दिन में एक दो बार मतलब कम हो जाएगा उसका तो जानते हो कि बार बार दबा नहीं लेनी पड़ेगी फिर यहां पर आता है बार येता ही होड होगा क्या करते हैं करने ह dran कर सुक्ति को जब आपने देखा होगी इस लोर से होगी दो एक इसम और जोल होगी तो की था हमाई कर लिए आप लगे हैं और इसंपर समझ हो की कोई का हमारी का कर रहा हुंग सकते हैं कि इनके हमसीं लगा दी तो मशीन तो आटोमेटिक काम करेगी तो वह मारे कम हो जाते हैं जैसे गिनने वाली तो वह रुपए हास से गिनेंगे कई वार हो जाकता है कि नकली नोट को भी बता देगी कि यह नकली है यह असली और टोटल गिनती है तो इस तरह से हमारे क्या होते हैं क्योंकि यह सब्सक्राइब अट्साइशब साथ समझ सकते हो आडिवर सफेक्साइपेक्स हमारे काफी कम हो घाती है तो यह हमारे कम चीज पर ांत।री सब्सक्राइब चले इस हो कोई तारगेट साइट दडीइस हो अपना घ्क्साइब छाएं और अपना अच्छे तक त्स यान कि सिंपल अगर देखा दाय तो CDS के हमारे overall conclusion क्या निकल के आते हैं पहले नमबर पे क्या होगा कि वो हमारा क्या करेगा एडिकेट मान जान कि जितना हमको drug चाहिए उतना वो क्या करेगा रिलीज करेगा एक तरह से उसने drug की रिलीज को control कर दिया दूसरा हमारे यहां पर side effect कम होगें तीसरा जो हमारा actual site of action यान कि वह targeted पर हमारा क्या देरा एक्शन सो कर रहा है यान कि targeted site of action यह दो तिन चीजह हैं जो हमारी काफी अच्छी यहां पर हमको देखने को बिलती हैं अब इसमें कुछ biological इस वाले पार्ट में हम देख लेंगे कि क्या क्या प्रॉपर्टी हमारी एक्च्छल में होनी चाहिए तो यह था हमारा पूरा पूरा फड़ना यहां रेशनल वाला अब हम इसके जल्दी से कुछ एडवांटेज और डिस एडवांटेज को समझ लेते हैं तो भाई एडवांटेज तो भर भर के हैं यह चीज़ तो मैंने आपको बता दी कि यह पेसे इंप्रूब करेंगे डोजिंग फ्रिक्वेंसी को कम करेंगे मेरी बात मानों ता जैसे यहां पर रेशनल में भी आपन इस हमारे वेटर हैं नॉर्मल वाले से तब भी आप यह वाली चीज़े लिख सकते हो तो इस तरह से आप कुछ वर्ड को चुलो जिन वर्ड को आप कहां कहां यूज कर सकते हो जिससे आपके लिए कोशन मेकिंग आंसर राइटिंग बहुत अच्छी होताईगी तो एडवा उसके बाद इसमें हमारे एडवर्स एफेक्ट काफी कम होते हैं तो यहां पर इनक्रीज पर इन्विट्रों और इन्विवर को रिलेशन अब आपको अगर सौट बहता हूं तो जो हमारा यह सब करना यह सब करना यहां सब्सक्राइब क्या है और इस नुक्सान होसकता है नुक्सान सब्सक्ताइब वाला कि मालो इंदा केस बैसे होता नहीं लेकिन इंदा केस मालो कि अगर यह जो हमने पूरा बनाया CDS वाला सिस्टम अगर यह बर्क नहीं किया तो इसके इंदर जो हमारा ड्रग है वो बेकार हो जाएगा बेश्ट हो जाएगा तो यही हमारा होता है dose dumping अगर हमारे जो डिजाइन है वो फेल्ड हो गया तो और सबसे लाश्ट और सबसे इंपोर्टेंस का डिसमांट है यह है कि अगर मालो इंदा केस कोई भी ड्रग है वो अगर टॉक्सिटी कॉस कर रहा है तो उसको रिट्राइवल करना है यानकि उसको बापेश लाना काफी मु की साथी तो उसमें तो आप समय सकते हो काफी दाधी डिफिकल चीज़ होती है तो यह हमारे कुछ डिसड्वांटेज है जो हमारे इसी सीडीडिया सिस्थम के होते हैं तो अब हमारा जो चैप्टर बंदा उसका लाश्ट बजाना सिलेक्शन ऑफ ड्रग केंडिटेट तो य क्लास में कोश्चिंग वर्या करते रहते हैं मतलब एक तरह से उपर से बढ़ा देते हैं यह तो पढ़ने लिखने वाले बच्चे हैं तो उन्हीं को बेज़ेंगे ऐसा तो नहीं है कि उसकी सप्लियां आ रही हो जिसकी बैक आ रही हो उस बच्चे को कोई कॉमपडिशन मे नहीं दा सकते कौन से ट्रग है वो तो ड्रग विदा सौट एंड लॉंग हाफ लाइफ यानकि ऐसे ड्रग जिनकी हाफ लाइफ बहुत सौट होती है तो अम मालो इतनी महना से आपने सीडियर बना उसकी हाफ सौट लाइफ है तो वह क्या ही एक्शन्स हो करेंगे वो कुछ फर्ष्ट पाल मैटाप्लिजर्म जहां इक मैंने डिसरवांटेश भी बढ़ाया थे अब अगर कोई ड्रग है जिसकespère पाल मैटाप्लिजर्म जाता हं नहीं सौटो했는데 प्रोपर्टीज वाला तो इसमें आपको फिर बता दूँगा कि प्रोपर्टीज वाला तो इसमें वह प्रोपर्टीज बताएं जो हमको CRDDS के लिए चाहिए तो वह आप उठागे यहां पर लिख सकते हो बहुत आराम से कोई प्राब्लम नहीं है वाकि यह चाहिए कि हमारा ओरली क्या हो एब्जॉर्प्सिन इसकी अच्छी हो और दूसरे नम्मर पर वह हमारे इस्टमक के अंदर इस्टेवल होना चाहिए यान कि हमने कोई दबाख आई तो सबसे पहले पेट में जाएगी तो पेट का जो फ्लूड होता हमारा फ्लूड है उसमें वह इस्टेवल हो ऐसा ना होगी एसट वगरा पूरा खतम हो जाए तो कोई मतलब समझो कि एक्ट्रोल में यह चीज हमारी है क्या ठीक है यहाँ पर सिंपल सी वाथ समझो तो लेट करो आपको यहाँ पर क्या बनानी है दवा बनानी है जिसका नाम क्या है सी आर डीडिए यान की कंट्रोल रिलीज ड्रग डिस्टिविशन सिस्टम अब यह कंट्रोल कर रहे हो वहां पर क्या करो मोश्ट्टी टाम अप क्या करते हैं जिससे वो हमारी बॉडवी में लंबे टाइम तक अपना अधान सो कर पाई तो उसके लिए क्या करते हैं पहले हम सबसे निदेगां इसकी सबसे पहले होती है Convert होताईगी अब जैसे होगारे जो पेट के अंदर हमारे फ्लीट होताई यानि या इसद होता है कुछ पानी भी हम जब tablet खाते है तो आप एक दो गिलास पानी पीते हो ना तो बीजेदेर क dalam पानी भी बाड़ी के अंदर होते हैं इसके बात है काम पूरा मैं जम्छाता है तो मिखता है तो एक स्फूर्टनेकं करके चोटी पार हमारे जो हमारे बाड़ी के उसके बसकता हünüzके साथ जाके पोरा मिक्स होगा उसको हम बोलते हैं डिजॉल्यूशन यानि की एक तरह से यहां चुलीट बन गई है हमारे ड्रक और जो पीड़काप होता वो हमारा सॉल्वेंट बन गया तो इसमें यह जो हमारे drug particles है वो higher concentration से lower की तरफ मूव करते हैं आब यहां पर हमारा drug हमने अभी अभी tablet आज हाई तो यहां से drug हमारा क्या करा है और यहां से इस बाली blood cells में क्या करेंगा move करेंगा और इस से क्या होगा हमारे रख यहां पहुंच जाएगा फेट प्रॉइट के पैडर कर सकते हैं और जब कर देंगे तो Bolag yeah क्या हो जाएगा slow down हो जाएगा और इसको हम कर सकते डिजॉलीशन वाली प्रोसेस से और जब हम यह कर देंगे तो जो हमारा मतलब ड्रग हो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा CRDDS के अंदर चला जाएगा दूसरा है कि हम यहां पर एब्सॉर्ब होगा यह होने के बात तो एब्सॉर्ब होता है तो वहां पर होते हैं डिफ्यूजन वाली प्रोसेस को भी क्या कर सकते हैं में इसको जब हम पढ़ेंगे तभी मैं आपको समझा दूंगा कि यह चीज क्या होती है बाकि और भी चीज आप जानते हो कि यह सारे कर सकते हैं उसके बाद हमारे बौडी का link से कुया है इसका सिंपल तो अगया है कि यहां पर यहां पर इसका सेटाइब इसका अलड़ा ब्रेक निक करने हैं तो अगर हमने के पूरी की कावरिंग कर पॉलीमर की कवर्इंग क loot जब जब अंदर जो ड्रग बहु निकल के आए और द McL में अपने ट्रग करेंगा अपने जो ड्रग है सलोडाउन और यही सेm हमारे इस diffusen वाले में follow करता है कि यहां भी जो हमारा drug मालो यह हमारा पूरा drug है तो इसके उपर हम क्या करेंगे जो हमारा drug है वो पहले हमारा यह जगहा से भी रिलीज होता है तो यह 8 moments घंटे छहां गया भी auto mark घंठब होगी इस तरह हुग होता है तो समझाने के लिए भी चैसे आपको बने पर धीक में health करतें तो इसाथ कि यहां पे शॉत हो का में इस फ्रक्श न सबहुत हैं यह यहां पर इसको समयने के लिए पानी की टंगी और मांलो इस पानी की ढूंडीम मैं ऑडिगं स्टेइगा तो क्या आप का जो यहां से लीक करना सुरू होगा तो पानी तरंट लिक कर जाएगा ऐसा तो नहीं बहीं मालो अपने यहां फिर बी आपको पानी की तंगी की घाने में लगबग एक से दो दिल लग जाएगा और सिंपल यही फंड़ा आप ऐसे समझ सकते हो कि बहुत सारे नल और ऐसे टौनटी वग्रा होते हिं जो ख्तलीं दर लीक करने के bạn जूँद भी हमारे होते हैं कि तंगी dissolving का मतलब क्या होता है कि यह polymer हमारा slowly slowly क्या होता है dissolve हो रहा होता है अब इसके अंदर हमारा भरा है drug तो जैसे हम इसको body के अंदर inject करती है जो हमारा polymer है सबसे पहले क्या होगा यह भाहर की खबरिंग है तो सबसे पहले धीर धीर हमारा इससे बाहर निकलना शुरू हो जाता है अब रवाई पॉलीमर हमारा का होता है मजबूत होता है इस तो नहीं कि एक वार में पूरा पतला होता रहेगा और तरह हो यह तरह से मारे यहां पर आते रहेगे तो इस तरह से ब्लकुल गला चीज ऐ इस तरह होता है और जाहएं रहे हो भी हमारा इसी के साथ ही हमारे इस तरह का हो दाया दे ड्रक कनेक्ट हिसा तो यह तरह से हमारी ब 토र को रिलीजे करते हैं यह ने काई होज़ Kollege यह उससमेंस पृड़ी से समझ लेते हैं कि 3 हमारे तो आप चाहिए तो एकशल वही हम समझें को आगा को तो डिफूजन की पहले आप डिफूजन डिफिशन कंप्रूल् रिलीज तो लिए तो तो डिफूजन की पहले आप हमारे क्या करते हैं drug molecules move करेंगे और इसी प्रोसेस से हमारे जो drug molecules है वो एक्चल में एब्जॉप करेंगे केवल definition तो नहीं चलेगा क्योंकि यह जो डिफ्यूजन है उसका हमारे काम क्या है में एक्चल में हम क्या करा है इसके दौरा अप्र यहां को करेंगे इसके लिए हमारे का उसके प्री में यूज़ करेंगे जो मैं मैं यहां नहीं है आप यह कहानी है definition है फिर इसके दो सिस्टम है रिजर्वायर वाला है हमारा फिर matrix है अब इनको आप define करो simple और आपका पूरा काम आसान हो जाएगा तो रिजर्वायर सिस्टम को हम जो है membrane control system भी बोलते क्यों बोलते हैं वो आप अब यह जो आपको देख रही होगी यह polymer की क्या है पूरी की पूरी कोटिंग कर देते हैं और यह polymer हमारा water in soluble होता है यांगी पानी में क्या होगा यह हमारा डिलीस नहीं होगा और इसी को हम क्या बलते हैं जो polymer use करेंगे इसमें इतायल चरलो यूज कर सकते हैं या polyvinyl नाम जरूर रख लेना किसे नाम है लिख्थ。 अब इस अब इसका काम किए होगा। कि ये हमारे रेट को कंट्रोल करेगी कैसे करेंगी ? तो ये हमारा ड्रग ड्रक को यह दो हो रहा है और नौब जो टो हो रहा है कि आफंट सो यहीं गोलेने को निसी रही होथे अमारे में अ kronom द ns कि यहां से अनिकल रही हैं और बहार निकल वाज यह जो भी जगा पर जो करेंगे अपने टार्गेट पर जाकर क्या तो यह हमारा होता है तो यह हमारा होता है पूरा पूरा का सिष्टम में यहां लिखा हुआ हमारी इस डिलीवरी रेट है उसको करेगी तो यह पूरा सिस्टम था पॉलिमर हमारे इतायल सलोग या पॉलिवनाइल एसिटेट हम यहां पर यूज कर रहे हैं और इसलिए इसको मेंबरें कर रहा है क्योंकि जो में हमारी इसमें अलग से मेंबरें है जो इसकी ड्रक की रिलीज को कंट्रोल करेगी तो यह थोड़ी सी चीज ऐ इसको आप छोड़ो क्योंकि इतना मतलब नहीं हो पाएगा अगर दस में आता है तो आपके लिए तीन जो मैंतलब यही इनफ है क्योंकि इसके भी हमारे दो पार्स है इसके भी हमारे दो पार्स हैं तो देखाता है वन टू थी फॉर फाइफ आपके लिए चीज उताएंगे दो आपके लिए दस नमर के आकॉर्डिंग तो आप चाहो तो इस वाले पार्ट को स्कीप कर सकते हो अब हमारा सेकंड यहाँ पर सिष्टम आता है वहारा मैट्रिक स गया की है तो हमारे पॉलीमर की बनेगी इसके बन सकती है तो या तो दो हमारे पॉलीमर की बनेगी इथाल सेललोज जैसे हो गए यहाँ आपके बनती है और हमारे सबस्क्नराइभ हो गया dug Hearts हो गया हखुSo के छिए हिख पर हमारे यह मैं यह uh कंट्राइल को बना सकते हैं तो यह कुछ चीज यह के लोरा हम यह मैटक्स को बना सकते हैं तो सिंपल था फंडा देको इस्ट्रक्चर जरूरू बना के आना यह चीज एकदम क्लारिफाई कर देता है कि किस तरह से हमारे जो पूरा चीज एक षबौरा पॉलिमर दिख रहे हैं अब क्या होगा यह जैसी दिया दाइगा धीर होगा हमारे यह तीरे चीज़ोल और काइनेट इक्स को और जो पहला वाला था यह रिजर्वाय था यह विसकली फॉल्व कर रहा है जीरो ऊल्र को यानिकि यह मारा एक्स्टां में आपको याद रखना है क्योंक'' क्योंक्स रखने हैं इतने अंदर पार्ट हैं आप भारे में 2 लाइन लिखोंगे तब भी हमारे दो पार्ट यहां पर रहने वाले हैं तो डिजॉलिशन में सबसे वहले हम इसकी डेफिनिशन पढ़ लेंगे कि इस प्रॉसेस इन पिस ड्रग पार्टिकल इस डिजॉल्विंस सॉल्वेंट यान कि जो पेट के अंदर का मारे फ्लूड होगा वह हमारा एजा वागी कुछ बात हैं कि अगर हमको यह करना है तो इसके लिए हम स्लोली डिजॉल्विंग पॉलीमर का यूज करेंगे जो हम डिफीजन में कर रहे थे वहां डिजॉल्विशन में करेंगे और सेके नमरे पर हमारे बीचीज है जैसे हम साल्ट बगरा बनाते चो छोड़ो हम करेंगे तो यहां अपर एक होती ऐसको हम एकोने क्या करेंगे थी मने AREट नहुत में होती है तो यहां सबसे नीचे हमारे अगे अगर हमारे जो पॉलीमर है उसकी थिक्नेस बहुत ज़्यादा रहेगी तो भी आटमेटिक हमारे जो रेट आप डिसलीशन वह मारा कम हो जाएगा फिर यहां पर सबसे ऊपर क्या है तो यह में एक तो आप चाहो तो इसको को भी स्कीव मार सकते हो अगर कर सको तो भाई सोने पर सवागा है कोई बात नहीं आपका में फोकल यहां पर रखो तो डिफ्यूजन की तरह हमारे डिसॉलीशन भी दो तरह पार्ट में है पहले इसको डारक्ली आप डाग्राम से समझो कि क्या करते हैं कि मालों हमने ड्रग ल जब यहां पूरा बना जाएगा हम एकाप्सूल के अंदर है ना हमारा न सब्स्क्राइब में जरसे बात रह्यां होता है कि पहले मारे हमारे कैप्सूल खतम होगा उसके गोद जो हमारा यह ना एक एक polymer हमाई यहां हटता जाएगा और हमारे जो ड्रग है वो अंदर से रिलीस होता जाएगा तो यह हमारा सिंपल था फंडा है जो encapsulation में कैसे क्या होता है आप यहां समझगे होगे example मैंने लिखते हैं इसे pentaprozole बगरा हमारी यह बनी होती है इसी के अंदर हमारे के आता है matrix control, dissolution, control वाला पूरा आता है यहां फंडा तो matrix में क्या करेंगे कि this involves the compression of drug with slowly dissolving carrier into tablet यान कि जो इस तरह हम diffusion में बना रहे थे उसी तरह को जहां बनाते हैं कि हमारे यह पूरा का पूरा system है यहां polymer बगर आप लिख सकते हो यह polymer है यह slowly dissolving matrix है और यह drug है इनको हम compress करके आपस में dissolve करके इस तरह से बनाते हैं कि इस यह क्या करते हैं control करते हैं porosity of tablet की यान कि कोई भी टैबलेट पके रहा है उसके अंदर जो आपको पता porosity को यह कम कर देंगे दूसरा देखने को देगा उसके बाद इसमें polymer की बात करें तो इसाइल cellulose हमारा यूज हो रहा है उसके बाद बहुत सारे बैक्सिस भग रहा है इन सब का हम यूज करेंगे तो यह हमारा होगा पूरा इस डिजॉलेशन सिस्टम यहां पर आपको दिख रहा होगा और यह भी काफी अच्छा है तो आप लिख सकते हो हो सकता है कई बार कि मतलब या तो पूरा का पूरा ही हमारे यह सिस्टम दे दिया जाई मतलब यह तो डिफ्यूजन यह कोई सा भी हमारा पांच में आ सकता है या फिर पूरा ही हमारा जो है दस नमबर में कुशिन आ जाता है तो अब हमारे यहां पर थर्ड बनता है आयन एक्षेंज कंट्रोल रिलीज के बारे में तो बेसेकली देखा जाए तो दिस सिस्टम में यूज फॉर कंट्रोल रिलीज ऑफ आयोनाइजेबल ड्रग जैसे मैंन जो आयन्स की फॉर्म में होते हैं इसी तरह के हमारे कुश ड्रग होते हैं तो वो ड्रग हमारे क्या है आयोनाइजेबल फॉर्म में है तो उन्हीं की यहां पर बात होगी आयन एक्षेंज कंट्रोल रिलीज में कि यह हमारे बेसिकली उन्हीं वाले ड्रग के लिए यहां प यह एक तरह से जो ड्रग और ने अपने अंदर कई ृप्छ को यहां पर जिसे उद्लप को डूलीज और उसके रहेका तो रेजिन का यहां पर पूरा नजिए करेंगे जिन रहीन के पास क्या होगा एस सब्सक्राइब का आप और तो अब क्या होगा जैसे हमारा टाइम हो जाएगा सफिशियन टाइम होजाएगा यह रेजिन क्या करेंगा यह रेजिन इस ड्रक को यहां पर क्या कर देगा रिलीज कर देगा और यह एस पॉजिटिव को अपने साथ जोड लेगा तो यह पूरा हमारा complex भी बने गया resin SO3 H positive और drug जो positive बारा था कैटानी वह हमारा क्या होगा यहां पर भार है अब यह हमारा drug है यह ने कहीं नेगाटिव बना देगा तो इस तरह हमारे यहां पर काम करते हैं कि वह भाई ड्रक को नेगाटिव है तो positive के साथ जुड़ेगा और एक को यहां पर रिलीज कर देगा और फिर अपना पूरा complex बना देता है तो यह हमारे रिवर्सिबल वाला होता है तो यह इस तरह आपको यहां पर पूरा दिख्या होगा तो अब अगर दिखा दाय तो हमारा जो पूरा second chapter सा यहां कि यहां पर पूरा हो गया पहला second chapter हमारा approaches पूरे पूरे तीन method हमारे यहां पी हो गई है तो आपको यह पूरा समझ आ गया होगा कोई भी डाउट से तो आप comment करके हमें पूछ सकते हैं अब हम समझते अपने थर्ड चैप्टर जिसका नाम है मतलब अगर मैं इस पूरे लंबे चोड़े टाइटल का अगर आपको देशी मतलब सिंपल बताओं तो यह है कि CRDDS के अंदर जो हमको ड्रक्स चाहिए होते हैं बनाने के लिए उन ड्रक्स की क्या-क्या properties होनी चाहिए पस हमको वह properties आपको बतानी है तो properties हमारी दो तरह की हो हो सकती है एक हमारी होती है फिजियो चैमिकल और एक हमारी होती है biological प्रपरटी तो फिजिको कैमिकल प्रपरटी में सिंपल हम उन पैरामीटर या उन फेक्टर की बात करते हैं जो फेक्टर हमारे drugs related होते है और drug की physical और chemical properties के बारे में होते हैं तो इसके अंदर हमारे कुछ पार्ट में बागी यह इतना इतना इंपूरेंट नहीं है तो मैं आपको समहादूगा क्या क्यक्या कहने है और कई हो सकता है कि पार को फेक्टर कैसे लिखनी है कि factor में दो एक्रा आते jin में आपने नाम समझ लिए एक एक करे मैं समझते बात करें तो होगा तो भाई हमको यहां पर क्या करना है बहुत सारे बनाने हैं पूरा कॉंपलेक्स बनाना है तो जितना बड़ा साइज उतनी ज्यादा हमको डिफिकल्टीज होगी और सब चीजों में और बड़े ड्रक की हमारी अब्जॉप्शन भी ऑटमेटिक कम उचाती है तो CRDDS के लिए हमारा मॉलेकुलर साइज यतना छोटा होगा हमारे लिए उतना ही अच्छा होगा तो भाई सिंपल है कि स्मॉल फॉर बैटर कोटिंग और एब्जॉप्शन तो मतलब CRDDS के लिए हमारा देखा जाए तो स्मॉल साइज हमारा काफी अच्छा रहता है थर्ड हमारी काफी अच्छी होनी चाहिए लेकिन एक केस हमको और याद रखना है कि वाटर की स्वल विटी हमारी बहुत जादा हाई नहीं होनी चाहिए क्योंकि अगर हाई स्वल विटी होगी तो उसका जाए तो इससे हमारा जो टाइम है वो हमारा कम हो सकता है तो गुड सॉलिविटी चाहिए लेकिन वैरी हाई वाटर सॉलिविटी नहीं चाहिए तो इसको तो आप लोग अच्छे से जानते होगे कि इसके दोरह हम पता लगाते है कि कोई भी ट्रग हमारा लाइपोफिलिक जरका है कि हाईडोफिलिक है लाइपोफिलिक मतलब ऐली फेस हाईडोफिलिक मतलब एककोस फेस तो इसके लिए हम क्या करते हैं मालो हमने यह 50-50% चीज़र ले लिए जोनो अपने ड्रग यहां पे डाला डिजॉल्व कि अच्छे से मिला दिया अब जो ड्रग हमारा जिस तो इतना मैटर यह नहीं करता क्योंकि उसके उपर पूरी कोटेंग हो जाती है लेकिन लाइपोफिलिक की ड्रग यूज यूज के जाता है सबसे अच्छे हो लेकिन इस केस में क्या होगा कि बरावर होना चाहिए हमारा कोई ट्रग ज्यादा लाइपोफिलिक भी नहीं होन लेकिन कुछ हमारे ऐसे ड्रग होते हैं जो कैरियर मीडियेट है अब मालों कुछ-कुछ ऐसे ड्रग जो किसी कैरियर मीडियेट के जाते थे तो गर कैसे पार करेंगा तो इसके लिए यह बिलकुछ सीटबल नहीं है अगर कोई ड्रग हमारा केरें मेडिटेट बाला है तो उसको हम CRDDS नहीं बना सकते जैसे बिटामीन बी बगरा बाले हो गए फिर ड्रग इस्टेवलिटी की बात करें तो बहुत बात है कि जिसकी ड्रग इस्टेवलिटी अच्छी होगी यानि कि जो हमारा जो जैसे आपको ब प्रॉब्लम है कम है वो तो हमारे लिए पूर केंडिटेट हैं उनको हम CRDDS में नहीं ले सकते हैं फिर हमारे यहां बात आती है ड्रग पी के बारे में तो यह एक तरह से हमारा आयोनाइजिशन होता है तो आपको बताएं कि आयोनिक वाला ही चाहिए क्योंकि वह हमारे क्या क्या होगी बस आपको ना ओरली याद रखना है अगर आपको क्या करना है यह एक साथ आपने लिखे अब इसमें आप सिंपल याद कर लो इसमें क्या है और साथ में ट्रांट्रम मॉलेकुलर साइज स्मॉल होना चाहिए हमारी गुड़ों नहीं चाहिए पार्टिशन को भी अब यहां पर देखा दाए तो पहले अच्छे बॉड़ी में बनाएंगे तो अपना अच्छे वाले अच्छी होने चाहिए कि अगर अच्छी होगी तो अब इसलिए बात है अब ने कि अगरनेशाब होनी चाहिए कि अगर मालओ किसी ड्रग के साथ बाइंड हो जाएगा और वह अपना एक्छंज यहादा सो क्यों कर पाएगा तो ड्रग जब इसको पकड़ करेगा मालो नहीं दो लोग है तो प्यार तो आप सम्हां बहुत करते लेकिन उसको काम प लिखो और भई अपना कमाओ वाओ अपने आप बागी सारे लोग आते रहेंगे आपके पास ठीक है तो यह चीज़ आप समय के प्रोटीन वाइडिंग हमारी इतनी जादा नहीं होनी चाहिए हमारी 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 हमोंनी होँरो क्याता है हाफ-टांग कि यो यह भी हमारी हमारी सी जादा होता हि till तो हमारे स्लो चाहते हुए वहरी सोटी सी ज़ह धाएगी खृत्षा की बात करें छी इंडैक्स का सिंपल मतलब है सेफ्टी मार्जिन जो मैंने आपको बताया था कि मालों यह हमारी रेंज है कोई हमारा ड्रग इस तरह जा रहा है एमजी में तो मालों पचास एमजी के बाद बोटक अपना एक्शन सो करता है लेकिन ठाइसों अमजी पर होते होते वह क्या करता अपना लीचल इपक यानि कि पूरा अपने पर नहीं यह चीज़ों को बना सकते हैं क्योंकि आपको बताए कि अगर थोड़ा सा भी उपर नीचे होगा क्योंकि したभी वह सकते तो इसलिए हमको सेफटी अच्छे वाने जाधी जाधा हुख जादा हो् इसलिए हमको सेफटी अंचहे बार चैए जिनका सेफटी और मार्जिन जाधstarow तो हमने पूरा ये तीसरा वाला पार्ट हमने सौट मां कवर किया क्योंकि यह जादा नहीं पूछाता था इसको हमने बहुत अच्छे समझा क्योंकि यह बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है जो मैंने टिक भी लगा रखा है और ये भी हमने सभी समझ लिए जो पांज नमर में कभी आताते हैं तो देखाता है तो हमारा पूरा का पूरा का पूरा कंट्रॉल डर्ग डिरीव सिस्टम कवर हो चुका है अब आपको वीडियो कैसी लगी इतनी बड़ी मिल दोस्तों जैंगे तो बस आज की वीडियो में तो बस आज की वीडियो में मिलते हैं आपसे बहुत दने उस्क्रेंट ठैंक यू टेक क्या अपनवी लोग अपनों ऑनी फ्हां दोस्तों जयें दोस्तों